नमस्कार अब देख रहे हैं आपका अपना मोख शैनल जहां पर मैं प्रिया पांड़े आप सभी का धंकर्म के वीडियो में एक बार फरसे स्वागत करती हों और आज की खास मठार्मिक वीडियो में महाशिवरात्री की बात करेंगे कि इस साल यानि 2024 में जो महाशिवरात्री पढ़ने वाली है, उस में कैसे सईयोग जो है इस बार बन रहे हैं और उन सईयोगों में भोले नात को प्रसंड करने के लिए आप लोग को इस बार क्या क्या चले वीडियो को शुरू करते हैं। प्रशिव चम्भू के साथ देवी पारवती की पूजा अच्छना करते हैं। बहा के क्रिश्मय पक्ष की चतुरदशी तिथी आठ मार्च को रात्री नौ बचकर सत्तावन से शुरू होगे। सिद्ध योग 9 मार्च को रात्री 12 बचकर 46 मिनट से 8 बचकर 32 मिनट तक रहने वाला है। करने से जीवन विसुख समरिधी आती है। वही मान्यताओं के अनुसार सिद्ध योग भगवान गनेश जी से जुड़ा हुआ है। ये योग आत के सभी कारियों में सफलता प्रदान करता है। स्रवन नक्षत्र की बात करें तो स्रवन नक्षत्र की स्वामी शनिदेव को माना जाता है। साथी या नक्षत्र अपनी सुभता के लिए जाना जाता है। श्रवन नक्षत्र में किये गए कारे का फल्श तो भी होता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक धनवान प्रसिद्धी और प्रसिद्ध और सुखी भी होते है। तो दोस्तों आशा करती हूँ हमारे आज की ये महास्वरात्री पर बन रही संयोग वाली जो शुब संयोग बन रही है। उससे जोड़ी एक खाज जानकारियां आपको काफी पसंद आई होंगी। अगर ऐसी ही जानकारी आप जाना चाहते हैं धर्म से जुड़ी हुई तो हमारे चैनल मोक्ष को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कीचेगा। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर ज़रू कीचेगा।